अगर मान भी लें तो बख्तियार खिलजी में, बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय को अग्निसात किया था, अग्नि के हवाले किया था, मगर इस बात का उत्तर कौन देगा कि बख्तियार खिलजी अजंता तो नहीं गया था, बख्तियार खिलजी अमरावती तो नहीं गया था, बख्तियार खिलजी सांची के स्तूप पर तो नहीं गया था, बख्तियार खिलजी वो सतना जिला मध्य प्रदेश का, वहां पर जो सबसे सुंदर स्तूप था भरहुत स्तूप था, वहां तो बख्तियार खिलजी नहीं गया था। फिर ये किसने अग्नि के हवाले कर दिए, इनको किसने भस्मसात कर दिया? ये
आप देख रहे हैं Samyak India tv. जय भीम साथियों, Samyak India tv में आप सभी का स्वागत है। एक महत्वपूर्ण विषय लेके हम मौजूद हुए हैं आप लोगों के लिए कि नालंदा विश्वविद्यालय को, जो दुनिया का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय माना जाता था, उसको जला दिया गया, उसको तहस नहस कर दिया गया। और इसके बाद बहुत सारी भ्रांतियां फैली हुई हैं, बहुत सारे किस्से इसके पीछे जुड़े हुए हैं। तो आज इसकी सच्चाई को जानते हैं, उसके तह तक पहुंचते हैं, विचार लेते हैं बौद्धाचार्य शांति स्वरूप बौद्ध जी से। मैं उनके निवास स्थान पे मौजूद हूं। मैं स्वागत करता हूं Samyak India tv में। स्वागत है बौद्धाचार्य जी, जय भीम।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। इससे पहले कि मैं इस विषय पर अपने कुछ विचार रखूं, मैं सर्वप्रथम Samyak India tv और उसकी समस्त टीम को अपनी ओर से शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं, आभार व्यक्त करता हूं कि वो एक कुशल कार्य को आगे बढ़ाने में दिन और रात लगे हुए हैं। ये ठीक है कि नालंदा के पतन की कहानी एक नहीं बल्कि कई कई कहानियां घूमती हैं। जब कोई सत्य पर पर्दा डाला जाता है तो उस सत्य का दमन करने के लिए तरह तरह की कहानियां घड़ी जाती हैं। ऐसा ही नालंदा के पराभव के संबंध में भी बहुत सारी कहानियां समाज में, देश में फैलती हैं। आओ हम कुछ अपने रिसर्च के आधार पर इस विषय को आगे बढ़ाते हैं। इसमें कोई संदेह नहीं है कि इस दुनिया में ज्ञान के प्रसार का काम जितना भगवान बुद्ध और बुद्धानुयायियों ने किया, इतना किसी ने नहीं किया। इस देश में जब बौद्धों का साम्राज्य था तो ये अपने ज्ञान के बल पर दुनिया का सूर्य कहलाता था, ये अपने ज्ञान के बल पर विश्व गुरु कहलाता था। और तेरह विश्वविद्यालय, उसमें वल्लभी होता था, उसमें आपका भागलपुर का विक्रमशिला होता था, नालंदा होता था, तक्षशिला होता था। इस तरीके के बहुत सारे विश्वविद्यालय ज्ञान के प्रसार में लगे थे। बुद्ध ज्ञान फैलाने की बात करते हैं मगर कई लोग, कई तत्व, कई वर्ग इस देश में जिनको बुद्ध की ज्ञान क्रांति रास नहीं आई और उनके पेट पर बन आई, तो वो इस ज्ञान के मार्ग को अवरुद्ध करने पर उतारू हो गए। ये जगत प्रसिद्ध सत्य है और ऐसा तथ्य है जिससे कोई नकार नहीं सकता कि इस भारतवर्ष से बौद्ध धर्म, जबकि वो किसी के विरोध में नहीं था, उसकी उनकी गलती खाली इतनी थी, वो शील सदाचार के मार्ग पर चलते थे, मगर शील सदाचार के मार्ग पर चलने के कारण उन लोगों का समाज में सम्मान कम होने लगा, उनको दान दक्षिणा मिलनी कम हो गई, जो पाखंड और इस तरीके की चीजों पर चल रहे थे। तो उन लोगों ने अपनी दुकान बंद होती जब देखी तो उन्होंने निर्णय लिया, इन बौद्धों को समाप्त किया जाए, नहीं तो हम तो भूखों मरने की स्थिति में आ जाएंगे। तो उन्होंने सारे देश में बुद्ध विहारों को आग लगाई, विश्वविद्यालयों को आग लगाई, बौद्ध भिक्षुओं के गर्दनें काटी गईं, बौद्ध विद्वानों को मारा गया, बौद्ध प्रतिभाओं को चुन चुनकर उनको मौत के घाट उतारा गया। ये आपको तथ्य इतिहास में दर्ज मिल जाएंगे। मगर नालंदा की बड़ी विचित्र कहानी है। एक अफगान हमलावर बख्तियार खिलजी 12वीं शताब्दी में इधर पंजाब के रास्ते से उत्तर प्रदेश होता हुआ, नालंदा होता हुआ बंगाल की तरफ चला गया। उसको कहते हैं कि उसने नालंदा में आग लगाई और नालंदा में आग लगाई और 6 महीने तक वहां नालंदा में रखी हुई पांडुलिपियां, पुस्तकें, ग्रंथ, पवित्र ग्रंथ जो हाथ के लिखे होते थे, ताड़ पत्र पर, ताड़ का वृक्ष होता है ना, उसके पत्ते पर जो लिखे जाते थे, उनको ताड़ वृक्ष के पत्तों पर या ताल वृक्ष भी उनको कहते हैं बंगाल में, उन पर वो लिखे थे। 6 महीने तक वो लाखों पांडुलिपियां धू धू कर कर जलती रहीं। और जबकि विचित्र बात यह है कि नालंदा के आसपास जो आबादी थी वो बौद्धों की थी। उन बौद्धों में से किसी को भी एक गिलास पानी तक उस आग, आग पर लाने की इच्छा प्रबल नहीं हुई। ये एक कारण है जो संदेह उत्पन्न करता है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों। अब एक अभी हम वीडियो देख रहे थे नालंदा पर, जिससे हमें आपके साथ बात करने की आज प्रेरणा प्राप्त हुई। वो बोलते हैं कि राहुल श्री भद्र एक वैद्याचार्य थे नालंदा में। जब बख्तियार खिलजी नालंदा पहुंचा तो वो बीमार हो गया, उसके साथ अपने वैद्य भी थे, उनसे उसने इलाज किया। जो जो इलाज होता गया तो तो मर्ज बढ़ता गया। अब मरता क्या ना करता। उसने कहा कि भाई अगर मेरे वैद्यों से मेरी बीमारी नहीं संभलती तो यहाँ के वैद्यों को देखो। तो वो राहुल श्रीभद्र जो वैद्याचार्य थे, जो वो अपना आयुर्वेदाचार्य थे, उनके पास गए और उनसे कहा कि हमारे बादशाह, हमारे शहंशाह बीमार हैं, आप उनका इलाज कीजिए। उन्होंने कहा ठीक है, मैं तैयार हूं, इलाज करूंगा। तो बख्तियार खिलजी ने एक शर्त रखी। वो शर्त ये थी कि मुझे देसी दवाइयां नहीं चाहिए, जो दवाइयां हम लाए हैं आप इन्हीं में से सेलेक्ट करो और मुझे ठीक करो। वो राहुल श्रीभद्र बहुत पहुंचे हुए अरहत थे, बहुत प्रकांड अपने विषय के विद्वान थे। उन्होंने कहा ओके ठीक है, हम आपकी औषधियों को ही पहले निरीक्षण करते हैं, फिर दवाई देंगे। उन्होंने जो दवाइयां वो अफगानिस्तान से अपने साथ पुलंदा लेकर आए थे, उनकी जांच पड़ताल की, उनमें से चयन किया और कुछ दवाइयों को उन्होंने बख्तियार खिलजी को दिया। उसके बाद बख्तियार खिलजी स्वस्थ हो गए। तो साथियों, अब इस पर भी कई तरह की राय हैं। एक राय तो ये है जो उस बाइट में दिखाई है कि वो कहने लगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, मेरे वैद्य, मेरे हकीम मेरी दवाई मेरा इलाज नहीं कर सकी और ये दूसरे मुल्क का विधर्मी व्यक्ति मेरा इलाज कर दिया, ये तो मेरे लिए लानत की बात है, लगाओ इसे आग के हवाले करो, इसे मारो। तो इस वजह से वो एहसान फरामोशी के कारण, अकृतज्ञता के कारण उन्होंने उस वैद्य का, राहुल श्रीभद्र का कत्ल कर दिया। और एक कहानी क्या है जो एक अभी राजीव पटेल जी हमारे लेखक हैं, उन्होंने वैदिक संस्कृति का घालमेल एक किताब लिखी अभी आने वाली है। उसमें वो कहते हैं कि जब वो वैद्य के पास गए तो वो वो ये नहीं कहते हैं कि वो वैद्य नालंदा यूनिवर्सिटी के थे, उन्होंने वैद्य का नाम भी एक दूसरा बताया है। उन्होंने ये बताया है कि उस वैद्य के पास जब जाते हैं, वो वैद्य कहता है कि तो मैं तुम्हारा इलाज तो कर दूंगा, ये कोई बड़ी बात नहीं है, तुम्हें कोई भयंकर रोग भी नहीं है, हाँ आपकी स, आपके वैद्यों की समझ में नहीं आया वो बात अलग है, मगर मैं इसको ठीक कर दूंगा। तो उन्होंने कहा कि फिर मुझे क्या देना पड़ेगा? कहने लगे नहीं, मुझे कुछ नहीं चाहिए, आपका रोग ठीक हो जाए, मगर मेरी एक शर्त है। वो क्या है? कहने लगे ये जो नालंदा का जो विश्वविद्यालय है ना, अगर आप ठीक हो जाते तो इसको आग लगा देना। वो ब्राह्मण आचार्य था जो बौद्ध प्रतीकों को चुन चुन कर समाप्त कर रहे थे, वो भी उसी टोले में का था। तो उसने इलाज किया, वो स्वस्थ हुआ और अपने वैद्य के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए उन्होंने नालंदा में आग लगा दी। और भी कई कहानियां हैं, मगर हम कहना ये चाहते हैं कि जो लोग ये कहानियां बता रहे हैं ये वही लोग हैं जो खुद गुनाह करते हैं और उस गुनाह पर पर्दा डालने के लिए तरह तरह की कहानियां प्रचलित कर देते हैं। ये असल में एक कथा चलती है जो आप देखेंगे, दो इतिहासकार हुए हैं भारतवर्ष में। एक तो लामा तारानाथ, जिन्होंने प्राचीन भारत का इतिहास एक मोटा ग्रंथ लिखा है, वो तिब्बती में था, उसका बाद में हिंदी में अनुवाद हुआ है, वो हमारे यहाँ से प्रकाशित होने वाला है। दूसरे थे आचार्य धर्म स्वामीन, इनकी इतिहास आप भारत के इतिहास पर पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि नालंदा विश्वविद्यालय की एक बड़ी स्वस्थ परंपरा थी। वो क्या थी कि जब भी कोई छात्र, जब भी कोई प्रवेशार्थी प्रवेश लेने का इच्छुक कोई छात्र आता था तो द्वारपाल जो द्वार पर ही खड़ा रहता था वो उनका ज्ञान परीक्षा लेता था, उनका इंटरव्यू लेता था। और जब वो इंटरव्यू में सफल हो जाते थे, उस ज्ञान परीक्षा में सफल हो जाते थे, तब उनको प्रवेश मिलता था, यानी कि उनको एंट्रेंस मिलती थी। आज भी जब दाखिला होता है ना स्कूलों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटी में, उसको कहते हैं ना एंट्रेंस। ये शब्द वो नालंदा की उस प्रथा से ही चला आ रहा है। मगर एक वहां छात्र आया, बड़ा विचित्र, बड़ा अजीब। उन्होंने कहा कि हमको प्रवेश चाहिए। द्वारपाल ने कहा कि आपको परीक्षा देनी होगी। उन्होंने कहा नहीं, मैं तो ब्राह्मण हूं। कहले कोई अंतर नहीं पड़ता, ब्राह्मण होने ना होने से आपको परीक्षा देनी ही पड़ेगी। कहले ब्राह्मण सब परीक्षाओं से ऊपर है। कहले ठीक है, होगा कहीं, मगर यहां तो बगैर परीक्षा के कोई जाता नहीं है। अंदर बहुत ब्राह्मण है, सब पढ़ रहे हैं, ज्यादातर तो ब्राह्मण ही हैं, क्योंकि ज्ञान पिपासु शुरू से ही ब्राह्मण रहे। तो उसने कहा नहीं, आप मुझे विशेष तौर से ये मेरा केस डील कीजिए और मुझे बगैर परीक्षा के अंदर जाने दीजिए, मैं यहाँ का छात्र बनना चाहता हूं। उन्होंने कहा ना, कदाचित संभव नहीं है, आपको पहले परीक्षा देनी होगी, बाद में अंदर प्रवेश मिलेगा। कहते हैं उसने संकल्प लिया कि मैं इस विश्वविद्यालय को, इसने ब्रह्म प्रवेश निषिद्ध किया, मैं इसको तबाह करके रहूंगा। तो उसने क्या किया कि नालंदा के आसपास के इलाके में घूम घूम कर अखंड अभियान आरंभ किया विश्वविद्यालय और वहां के आचार्यों, वहां के स्टूडेंट्स को बदनाम करने का। और वो जब देखा कि विश्वविद्यालय के प्रति मैं घृणा उत्पन्न करने में सफल हो गया हूं, तो उसने उसमें आग लगवाने का काम किया और नाम किसका लगा दिया, बख्तियार खिलजी का, और ये सारी कहानियां फैला दी। साथियों, एक बात, क्योंकि मैं जिन लोगों को संबोधित कर रहा हूं, मैं ऐसा मानता हूं कि वो भी अपने अकल के बल पर कुछ सोचें, अपनी बुद्धि का प्रयोग करके कुछ निष्कर्ष निकालें। निष्कर्ष ये है कि ये बख्तियार खिलजी को कहते हैं ना कि ब्राह्मणों ने उनको ये कह दिया, कि ये तो इनका बौद्धों का किला है तुम्हारे विरोध में, और ये जो काषाय वस्त्रधारी भिक्खु है ना, ये इसके सैनिक हैं, और इस कारण से बख्तियार खिलजी ने उनको भिक्खुओं को कत्ल कर दिया और विश्वविद्यालय को आग लगा दी। ये सारी कथाएं अपनी जगह हैं, मगर एक तथ्य जो मैं आपके सामने परोस रहा हूं, उस पर चिंतन करना, मनन करना और सत्य तक पहुंचने का प्रयास करना, वो ये है कि बख्तियार खिलजी आया था भारतवर्ष में, अफगानिस्तान से आया था, खैबर का दर्रा पार करके आया था खैबर पास से, और पंजाब को होता हुआ, उत्तर प्रदेश होता हुआ, बंगाल अपना नालंदा होता हुआ बंगाल चला गया। हम अगर मान भी लें कि बख्तियार खिलजी में, बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय को अग्निसात किया था, अग्नि के हवाले किया था, मगर इस बात का उत्तर कौन देगा कि बख्तियार खिलजी अजंता तो नहीं गया था, बख्तियार खिलजी अमरावती तो नहीं गया था, बख्तियार खिलजी सांची के स्तूप पर तो नहीं गया था, बख्तियार खिलजी वो सतना जिला मध्य प्रदेश का, वहां पर जो सबसे सुंदर स्तूप था, भरहुत स्तूप था, वहां तो बख्तियार खिलजी नहीं गया था। फिर ये किसने अग्नि के हवाले कर दिए, इनको किसने भस्मसात कर दिया? ये जो बौद्धों का सर काटने की लीला का वर्णन केरल से लेकर कश्मीर तक और उधर आसाम तक मिलता है, वो कौन था जो ये सारा हत्याकांड करके गया था? हत्याकांड हो चाहे दूसरे अनर्थ हो, वो एक ही तत्व है जो बौद्ध धर्म, जिसको फूटी आंख भाता नहीं, बुद्ध ने सत्य का ज्ञान दिया था, बुद्ध ने सत्यान्वेषण किया था। बुद्ध पहले सत्यान्वेषी थे, जिसको फूले जी ने सत्य शोधक कहा था। उन्होंने सत्य को परखा, सत्य का प्रचार किया, ज्ञान को परखा, ज्ञान का प्रचार किया, अज्ञानता का अंधेरा उन्होंने फाड़ के रख दिया। और जिनका धंधा ही अज्ञानता फैलाने पर चलता था, जिनका काम धंधा ही अंधविश्वास फैलाने पर चलता था, वो बुद्ध के बैरी हो गए, बुद्ध की पूरी संस्कृति के बैरी हो गए। तो साथियों, ये जो सारी कहानियां नालंदा के बारे में कही जाती हैं, ये सब गपोड़ शंख है, इस पर भरोसा मत करना। उसी ने, उसी ने आग लगाई थी नालंदा में, जो आज भी आत्मा के सबसे विरोधी बुद्ध को महात्मा कहता है, जो आज भी अवतारवाद से जिसका कोई मतलब नहीं, जो आज भी बुद्ध को विष्णु का नवा अवतार कहता है। साथियों, भगवान शब्द बुद्ध के लिए इस्तेमाल हुआ बड़ा गौरवशाली शब्द जिसने काम, क्रोध, मोह इन सबको भग्न कर दिया, वो भगवान हुआ और प्रचलन की भाषा में भगवान हुआ। उन्होंने उस भगवान शब्द का अर्थ ईश्वर कर दिया। और ये जो काषाय वस्त्र था, इसे भगवा वस्त्र कहा जाता था। आज भगवा शब्द आतंक की निशानी बन गया। कितने अनर्थ हमारे साथ हुए, मगर कोई बात तो जरूर है कि हमारा वजूद तब भी वर्तमान में विद्यमान है। हम अपने पराक्रम के बल पर, अपनी शोध वृत्ति के बल पर, मुझे बहुत प्रसन्नता है। अब नया खून जो उभर कर आ रहा है वो शोध प्रवृत्ति का है, वो ग्रंथों को खगालता है, वो दिन और रात विश्वविद्यालयों में, यूनिवर्सिटीज में जाकर के अपनी रिसर्च को आगे बढ़ाते हैं और बहुत उपयोगी जानकारियां ला करके परोसते हैं। साथियों, जो भाषा थी बुद्ध के समय की वो पाली भाषा थी, जो भाषा थी अशोक के समय की वो पाली और प्राकृत भाषा थी। और जब बौद्धों का नाश किया गया, अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ मौर्य की हत्या के बाद जो इस देश के अंदर एक विभत्स लीला आरंभ की गई, कत्लो गारत किया गया, उसके बाद पाली भाषा का पराभव हुआ और आहिस्ते आहिस्ते संस्कृत भाषा का उदय हुआ। ये संस्कृत भाषा पाली भाषा के बाद की है, ये संस्कृत भाषा हमारी पाली भाषा की पुत्री है, ये इसी से इसका जन्म हुआ था। तो आज हमने जाना कि nalanda vishvidhayalaye में आग लगाने की असलियत क्या थी। और मैं इन्हीं शब्दों के साथ आप सारे श्रोताओं का धन्यवाद। जय भीम, जय भारत।
बहुत बहुत साधुवाद बौद्धाचार्य जी का। बहुत ही अच्छी जानकारी, महत्वपूर्ण जानकारी इतने सरल तरीके से हमें बता देते हैं, ज्ञानवर्धन करते हैं हमारा। तो मैं आप सभी से निवेदन करता हूँ, वीडियो की जानकारी ज्ञानवर्धक है, आप सभी इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुँचाइए, शेयर कीजिए, अपने अमूल्य कमेंट कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए। जय भीम, जय भारत।